फिर आ गया हूं लेके आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल और इंपॉर्टेंट वीडियो जिसका नाम है deliver file to your customers on successful payment in Instamojo. आज के इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा कि आप कैसे ऑटोमेटिकली फाइल डिलीवर कर सकते हैं अपने कस्टमर्स को, जो भी कस्टमर सक्सेसफुली पेमेंट कर रहा है आपके उस प्रोडक्ट की। जी हाँ, ये automation हम सेट करेंगे instamojo और WhatsApp के बीच में। देन ऑटोमेटिकली क्या होगा, जब भी कोई कस्टमर आएगा और पेमेंट करेगा और आपके पास पेमेंट रिसीव्ड होगी सक्सेसफुली, तो ऑटोमेटिकली जिस भी फाइल, जिस भी प्रोडक्ट के लिए उस कस्टमर ने पेमेंट किया है वो फाइल डिलीवर हो जाएगी उसके WhatsApp पे एक अच्छे से मैसेज के साथ। और बेस्ट पार्ट यह है कि आपको इस automation को करने के लिए किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स का आना जरूरी नहीं है। ऊपर से मैंने इस वीडियो में पूरी प्रोसेस बताई है डिटेल्स के अंदर कि कहां जाके आपको कैसे क्या करना है और ये automation कैसे सेट करना है, तो बने रहिए इस वीडियो में।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. यह है ऑफिशियल वेबसाइट, क्लिक करना होगा साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, दैट्स वाई मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करना होगा एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। राइट हैंड साइड पे क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन आएगा, क्लिक करूंगा और अपने वर्कफ्लो को मैं एक नाम दे दूंगा। ओके, सो मैं नाम दे देता हूं instamojo टू WhatsApp. मैंने एक सिंपल सा नाम दिया है, आप चाहें तो कुछ और दे सकते हैं। एक बात बता देता हूं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम देने के बाद हमारे सामने दो विंडोज़ आ गई हैं, ट्रिगर और एक्शन की। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मींस डू दिस, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे instamojo के ऊपर आके जब भी कोई कस्टमर पेमेंट करे तो ऑटोमेटिकली जिस भी चीज़ के लिए उसने पेमेंट करी है वो चीज़ उसको उसके WhatsApp पे डिलीवर हो जाए। तो मैं जो पेमेंट करवा रहा हूँ वो इस कोर्स के लिए करवा रहा हूँ जिसका नाम है PHP tutorial for beginners, ठीक है, है ना। ये एज अ PDF फॉर्मेट में है, इसके अंदर जो है कुल आठ से दस ग्यारह पेजेस हैं, इसके अंदर पूरा कोर्स है। ओके, तो मैं चाहता हूँ कि जब भी कोई पेमेंट करे मेरे instamojo के ऊपर तो ऑटोमेटिकली ये जो PDF फाइल है उस इंसान को उसके WhatsApp पे डिलीवर हो जाए एक अच्छे से मैसेज के साथ। ऐसा करने के लिए फर्स्ट एप्लीकेशन में मैं सबसे पहले चूज़ कर लूँगा instamojo को। सर्च किया, चूज़ कर लिया। देन ट्रिगर इवेंट में चूज़ करूँगा न्यू सेल को। Pabbly Connect ने दिया मुझे वेबहुक URL, जिसको कॉपी करूँगा और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इंटीग्रेट कर दूंगा अपने instamojo को Pabbly Connect से। चलिए चलते हैं instamojo पे। तो ये है मेरे instamojo का डैशबोर्ड। क्रिएट न्यू पे क्लिक करके एक पेमेंट लिंक जो है मैं क्रिएट करता हूँ। ओके, क्रिएट लिंक पे क्लिक कर देता हूँ। देन स्मार्ट लिंक क्रिएट करूँगा जिसका पर्पस यहाँ पे मैं दूंगा PHP कोर्स.
है ना, पेमेंट फॉर, इधर लिख देता हूँ मैं payment, payment for PHP course. Okay, so एक सिंपल सा मैंने नाम दे दिया है, पर्पस दे दिया है, ठीक है। देन यहाँ पे जो है फ्लैट प्राइसिंग पे क्लिक करके जो है मैं यहाँ पे प्राइसिंग डाल दूंगा। नाइन रुपीज़ जो है मैं यहाँ पे प्राइस रख रहा हूँ, आपकी जो भी प्राइस हो आपके कोर्स की वो आप रख सकते हैं, ठीक है, है ना। नीचे आऊँगा और क्लिक करूँगा नेक्स्ट कस्टमाइज लिंक के ऊपर। ओके, देन यहाँ पे ऑप्शन है कस्टमाइज पेमेंट पेज का। यहाँ पे ऐड डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके आप डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट के बारे में। देन ऐड इमेज पे क्लिक करके प्रोडक्ट की इमेज को भी ऐड कर सकते हैं। मैं इन दोनों को स्किप कर रहा हूँ, आप दोनों करिएगा, उससे प्रोफेशनल लगेगा। ओके, मैं टाइम ज़्यादा नहीं लूँ इसलिए इनको स्किप कर रहा हूँ। ओके, कलर ऐड कर सकते हैं। देन नीचे आना है आपको और क्लिक करना है स्मार्ट एक्शंस पे, है ना। स्मार्ट एक्शंस पे क्लिक करने के बाद आपको क्लिक करना है ऐड वेबहुक के ऊपर। देन यहाँ पे जो ब्लैंक फील्ड आई है यहाँ पे आपको अपनी वेबहुक यूआरएल पेस्ट कर देना है जो Pabbly Connect ने आपको दी है। कॉपी कीजिए, यहाँ पे आके पेस्ट कर दीजिए, देन क्लिक कीजिए डन पे। ओके, तो जैसे ही आप डन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, ओके, सो क्या बता रहा है, प्लीज़ अपलोड एन इमेज और ऐड डिस्क्रिप्शन। ओके, सो यहाँ पे डिस्क्रिप्शन हमें ऐड करना ही होगा, है ना, उसके बाद ही आगे बढ़ेगा। तो डिस्क्रिप्शन ऐड कर देता हूँ मैं। ओके, सो जैसा कि आप देख रहे हैं एक सिंपल सा डिस्क्रिप्शन मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया। ऐड इमेज पे क्लिक करके मैं इमेज भी ऐड कर देता हूँ। मैं कोई भी इमेज ऐड कर रहा हूँ, जस्ट बिग कॉमर्स की मैंने यहाँ पे ऐड कर दी, तो आप इसको इग्नोर करना, जो भी आपके प्रोडक्ट की इमेज हो आप वो ऐड कीजिएगा, ठीक है। तो मैंने ऐड कर दिया। देन अब क्लिक करता हूँ डन पे। तो जैसे ही मैंने डन पे क्लिक किया तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे योर लिंक इज रेडी बता रहा है। कॉपी कर लेता हूँ इस लिंक को और एक न्यू टैब में ओपन करके देखता हूँ कि कैसा ओपन हो रहा है पेमेंट पेज। ओके, सो ये लोड हो रहा है, जैसे ही लोड होगा हमारे सामने पेमेंट पेज आ जाएगा। ओके, सो जो जैसा कि आप देख पा रहे हैं नाइन रुपीज़ का जो है पेमेंट पेज बना है। मैग्नेट ब्रेन्स को हमें पे करना है और जो फोटो हमने लगाई थी और जो डिस्क्रिप्शन दिया था सेम टू सेम है। ओके, पे नाउ पे क्लिक करूंगा। Pabbly Connect के पास जैसे कि आप देख रहे हैं वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स का ऑप्शन आ रहा है। जैसे ही मैं यहाँ पे पेमेंट कर दूंगा और जो भी नाम वगैरह डालूंगा उसकी डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास कैप्चर कर लेगा। तो मान लीजिए कि मैं मैं कोई गैरी गैरी मॉनरो नाम का इंसान हूँ और जो मेरा फ़ोन नंबर है वो है nine three two nine seven double six three double six. Okay, ये मेरा फ़ोन नंबर है। नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं अपने मोबाइल फ़ोन से जो है यूपीआई पेमेंट कर देता हूँ इस स्कैनर को स्कैन करके। ओके, सो सक्सेसफुली पेमेंट हो गई है मेरे मोबाइल फ़ोन से और यहाँ पे आप जैसा कि देख पा रहे हैं पेमेंट सक्सेसफुल बता रहा है। ओके, सो चल के चेक करते हैं Pabbly Connect के पास इसकी डिटेल्स जो है कैप्चर हुई कि नहीं इस पेमेंट की। ओके, यस, यहाँ पे रिस्पांस रिसीव कर लिया है Pabbly Connect ने, जैसा कि आप देख रहे हैं पेमेंट सक्सेसफुल हो गई है, नाइन रुपीज़ की हुई है। लेकिन यहाँ पे हमें जो है कस्टमर की डिटेल्स नहीं दिख रही हैं सामने, जो कस्टमर्स ने जो कस्टमर ने अपनी डिटेल्स ऐड करी थी, जैसे कि नाम, ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर वगैरह वगैरह। तो उन सब के लिए हमें जो है इसकी हेल्प लेनी होगी जिस जो कि है पेमेंट आईडी हमारी। पेमेंट आईडी के थ्रू हम क्या करेंगे, हम डिटेल्स निकाल लेंगे इस पेमेंट की। तो क्या करूँगा मैं, नीचे आऊँगा और स्क्रॉल करूँगा और यहाँ पे प्लस बटन पे क्लिक करके एक एक्शन स्टेप और ऐड करूँगा और यहाँ पे सर्च करूँगा फिर से instamojo को। सर्च किया, instamojo को चूज़ कर लिया, ओके। देन एक्शन इवेंट में चूज़ करूँगा गेट पेमेंट डिटेल्स को, ओके। देन कनेक्ट पे क्लिक करूँगा, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे। एक न्यू कनेक्शन के लिए चाहिए प्राइवेट एपीआई की और प्राइवेट ऑथराइजेशन टोकन। आपको जस्ट ये एपीआई एंड प्लगइन्स पे क्लिक करना है यहाँ पे आके, और आपको जो है प्राइवेट एपीआई की मिल जाएगी जिसको आपको कॉपी कर लेना है, और प्राइवेट ऑथराइजेशन टोकन भी मिल जाएगा। दोनों को कॉपी करके आपको आना है अपने Pabbly Connect पे और यहाँ पे पेस्ट कर देना है। देन क्लिक करना होगा सेव पे और आपका कनेक्शन जो है वो सक्सेसफुली हो जाएगा instamojo के साथ, ओके। सो ये रही प्राइवेट एपीआई की जिसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, आता हूँ Pabbly Connect पर, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। देन वापस आके जो है प्राइवेट ऑथराइजेशन टोकन कॉपी कर लेता हूँ और आके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। देन क्लिक करूँगा सेव पे तो कनेक्शन जैसा कि आप देख रहे हैं सक्सेसफुली हो गया है। अब यहाँ पे पेमेंट आईडी मुझे ऐड कर देनी है। ये रही पेमेंट आईडी, है ना। इस पेमेंट आईडी को यहाँ पे ऐड करने के लिए मैपिंग का यूज़ करूँगा। एक टेक्निक होती है जिसको कहते हैं मैपिंग, ऐसे यूज़ करते हैं। ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया, नीचे ऑप्शन आया instamojo का, क्लिक किया instamojo पे और ये पेमेंट आईडी क्लिक करके मैप कर दी। सिंपल, जितना सिंपल और इजी है उतना ही इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि डेटा मैप नहीं करोगे तो automation आपका परफेक्टली रन नहीं करेगा। तो यहाँ पे मैंने डेटा मैप कर दिया है, आपको भी मैप करना कंपलसरी है। जस्ट सेव एंड सेंड पे क्लिक करेंगे तो पेमेंट की सारी डिटेल्स हमें मिल जाएंगी। जैसा कि आप देख रहे हैं Gary Monroe, phone number, email address, okay. अब हमारे पास सारी डिटेल्स हैं। अब हम चाहते हैं कि गैरी मॉनरो को उनके इस WhatsApp नंबर पे हमारी ये फाइल जो है डिलीवर हो जाए, ओके। सो ऐसा करने के लिए नीचे आएंगे और हमारी सेकंड एंड लास्ट एप्लीकेशन में चूज़ कर लेंगे WhatsApp Cloud API को। सर्च किया, चूज़ कर लिया WhatsApp Cloud API को, इसी के थ्रू मैसेज सेंड करेंगे WhatsApp पे। देन एक्शन इवेंट में चूज़ करेंगे सेंड टेम्पलेट मैसेज को, क्लिक करेंगे कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए, उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे। एक न्यू कनेक्शन के लिए चाहिए permanent access token, phone number ID और WhatsApp business account ID, okay. So ये तीनों चीज़ें मुझे ऐड करनी है इसके अंदर, ओके, है ना। ये तीनों चीज़ें मुझे कहाँ से मिलेंगी? ये तीनों चीज़ें मुझे मिल जाएंगी मेरे WhatsApp Cloud API के सेटअप पे। तो ये रहा मेरा WhatsApp Cloud API का सेटअप, है ना। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं। अगर आपने अभी तक WhatsApp Cloud API का सेटअप नहीं किया है तो आप मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देख सकते हैं। वहाँ पे मैंने एक वीडियो का लिंक लगाया है जिसके अंदर मैंने सारी डिटेल्स बताई हैं कैसे आप फुल सेटअप कर सकते हैं WhatsApp Cloud API का, तो चेक कर लेना। दूसरी बात, टेम्पररी एक्सेस टोकन है ये, ये हमें देता है एक टेम्पररी एक्सेस टोकन जो कि एक दिन में एक्सपायर हो जाता है, जो हमारे किसी काम का नहीं है। तो मैंने एक और वीडियो बनाया है जिसमें मैंने सिखाया है कि परमानेंट एक्सेस टोकन कैसे क्रिएट करते हैं जो कभी एक्सपायर नहीं होता, आज जिससे कि आप उसकी हेल्प से कभी भी किसी भी समय पे अपना कनेक्शन बना सकते हैं। तो उसका भी, उस वीडियो का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया है, दोनों वीडियो चेक कर लेना, काम के हैं, ओके। सो परमानेंट एक्सेस टोकन जनरेट कर लो तो उसको सेव कर लेना और जब भी कनेक्शन करो यहाँ पे पेस्ट कर देना, सिंपल। देन दूसरी बात क्या थी हमारी, हमें चाहिए फ़ोन नंबर आईडी और व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट आईडी। तो ये रहा फ़ोन नंबर आईडी और ये रहा व्हाट्सएप बिजनेस अकाउंट आईडी, दोनों को कॉपी करके दोनों की जगह पे पेस्ट करना और क्लिक करना सेव पे, तो कनेक्शन सक्सेसफुली हो जाएगा। मैं कर चुका हूँ पहले ही connection, that's why select existing connection पे क्लिक करके क्लिक करूँगा सेव पे। तो जैसा कि आप देख पाएंगे कनेक्टेड है WhatsApp Cloud API अब मेरा सक्सेसफुली Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद सबसे फर्स्ट फील्ड है ये टेम्पलेट नेम की, तो यहाँ से मुझे सिलेक्ट कर लेना है अपनी टेम्पलेट। तो टेम्पलेट का नाम क्या है मैं बता देता हूँ आपको। पे टेम्पलेट का नाम है पीडीएफ और पे ऑन पे। ओके, सो ये नाम है टेम्पलेट का मेरे पीडीएफ ऑन पे, है ना। आप कुछ और नाम भी दे सकते हैं, है ना। तो सबसे पहले तो इंट्रोड्यूस करा देता हूँ मैं आपको अपनी टेम्पलेट से। ये रहा मेरा व्हाट्सएप मैनेजर, ये कहाँ से ओपन होगा, आपके WhatsApp Cloud API पे आइए, सेकंड स्टेप जो लिखिए ये हेयर लिखा है, यहाँ क्लिक करोगे तो आपका व्हाट्सएप मैनेजर ओपन हो जाएगा। और जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे व्हाट्सएप मैनेजर के अंदर मेरी सारी टेम्पलेट्स के नाम आ रहे हैं, ये मैंने खुद क्रिएट करी हैं, आपको भी क्रिएट करना होगी क्रिएट मैसेज टेम्पलेट पे क्लिक करके। टेम्पलेट्स के बारे में और जानना है तो WhatsApp Cloud API वाला वीडियो ज़रूर देख लेना, समझ में आ जाएगा, क्लियरिटी आ जाएगी। ओके, ठीक है। तो आज जिस टेम्पलेट का यूज़ करने वाला हूँ, जैसे कि मैंने बताया उसका नाम है पीडीएफ ऑन पे, ये रही, ओपन करके दिखा देता हूँ। टेम्पलेट एक तरह से एक मैसेज होता है जो आपने पहले से टाइप करके रखा है और जब भी आपको ज़रूरत पड़ रही है उसकी आप उसको सेलेक्ट करके सेंड कर रहे हैं। ओके, सो इस तरह का ये मैसेज है, हेलो वन लिखा है, तो यहाँ पे पेमेंट करने वाले का नाम आएगा हेलो के बाद। ओके, और हर बार अलग नाम होगा पेमेंट करने वाले का, दैट्स वाई मैंने इसको वेरिएबल बनाया है। तो आप भी अपने अकॉर्डिंग जो भी आपके मैसेज में, हर मैसेज के अंदर आपके वर्ड्स चेंज होने वाले हैं, आप उन्हें इसी तरह से वेरिएबल बना दीजिएगा। जैसे कि ये पहला वेरिएबल है तो मैंने करली ब्रैकेट्स में वन लिख दिया। अभी अगर कोई दूसरा वेरिएबल होगा तो ये दूसरा वेरिएबल है, इसको मैंने टू लिख दिया। ओके, है ना। सो इसी तरह से हेलो के बाद आएगा पेमेंट करने का वाले का नाम। This is a confirmation that we have just received your secure online payment. Please download the attachment. Don't hesitate to contact us with an any questions on concern. Regards second. Uh, यहाँ पे आपकी कंपनी का नाम और टीम। ओके, मैसेज दिखा देता हूँ, कुछ इस तरह का मैसेज जाएगा। ऊपर आपकी पीडीएफ फाइल रहेगी ये वाली, ओके, जो मैं डालने वाला हूँ। आप ऑब्वियसली बात है आपकी कुछ और होगी जो भी आप देना चाहते होंगे अपने कस्टमर्स को। ओके, कहाँ गई टेम्पलेट, ये रही, ठीक है। देन उसके बाद इस तरह का हमारा ये मैसेज रहेगा। तो चल के सिलेक्ट कर लेता हूँ टेम्पलेट को, पीडीएफ ऑन पे वाली टेम्पलेट को। देन लैंग्वेज कोड और टेम्पलेट आईडी को वैसा ही रहने दूंगा। रेसिपिएंट मोबाइल नंबर में मैप कर दूंगा फ़ोन नंबर किसका, पेमेंट करने वाले का, तो वो फ़ोन नंबर मुझे मिल जाएगा पेमेंट डिटेल्स के अंदर। ओके, सो ये रहा फ़ोन नंबर, क्लिक करके मैप कर दिया। सिंपल, साफ साफ दिया है कंट्री कोड होना ज़रूरी है without plus sign. So country code add कर देते हैं मैनुअली नाइन वन। ओके, क्योंकि आ, आ, ये कंट्री कोड सेम रहेगा हर प्रोसेस में, दैट्स वाई हमने इसको मैनुअली लिख दिया। लेकिन फ़ोन नंबर चेंज होगा हर प्रोसेस में, दैट्स वाई फ़ोन नंबर को हमने मैप किया है। तो मैप करना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगली बार जब कोई दूसरा पर्सन पेमेंट करेगा और ऑब्वियस सी बात है उसका कुछ अलग फ़ोन नंबर होगा तो वो फ़ोन नंबर ऑटोमेटिकली इस जगह पे ऐड हो जाएगा, सॉफ्टवेयर उसे ऐड कर देगा, है ना। तो दैट्स वाई मैप करना इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, यहाँ पे हमारे सामने है हेडर डॉक्यूमेंट यूआरएल। तो यहाँ पे जो भी फाइल आप सेंड करने वाले हैं अपने कस्टमर को जिसने पेमेंट किया, उस फाइल का यूआरएल आपको कॉपी करना है इसी तरह से और आना है Pabbly Connect पे और यहाँ पे पेस्ट कर देना है। लेकिन एक, एक बात मेक श्योर कीजिएगा कि आपकी जो फाइल हो वो उसके आखिरी में एक्सटेंशन ज़रूर लगा होना चाहिए। जैसे कि जो मेरी फाइल है ये पीडीएफ फॉर्मेट में है, दैट्स वाई यहाँ पे जो है लिखा हुआ है पीडीएफ। अगर कोई इमेज फॉर्मेट में फाइल हो तो आपका यहाँ पे इमेज होना चाहिए, जेपीजी, पीएनजी वगैरह वगैरह। ओके, ठीक है। तो नीचे आ जाता हूँ और हमारा यहाँ पे हेडर डॉक्यूमेंट फाइल नेम, तो जो ये जाएगा मैसेज उसका फाइल नेम क्या देना है, तो मैं यहाँ पे दे देता हूँ पी एच पी कोर्स नाम दे देता हूँ मैं इसको। ओके, देन नीचे आता हूँ बॉडी फील्ड वन और टू के अंदर। तो इन दोनों के अंदर हमें डेटा टेम्पलेट के अकॉर्डिंग मैप करना है। फर्स्ट के अंदर हेलो के बाद जो है कस्टमर का नेम आएगा, सेकंड के अंदर आखिरी में सबसे हमारी कंपनी का नाम आएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम कस्टमर का नाम मैप कर देते हैं जो कि पेमेंट डिटेल से मिलेगा, गैरी मॉनरो। मैप कर दिया। कंपनी का नाम मैनुअली लिख देते हैं क्योंकि वो हर मैसेज में सेम रहेगा, मैग्नेट ब्रेन्स। ठीक है, कंपनी का नाम चेंज नहीं होगा। ठीक है, क्लिक करता हूँ save and send test request पे और आप देख पाएंगे कि गैरी मॉनरो को उनके इस WhatsApp नंबर पे एक मैसेज सेंड हो जाएगा जिसके अंदर ये पीडीएफ फाइल मौजूद होगी। तो चलिए क्लिक करता हूँ सेव एंड सेंड पे और यहाँ पे गैरी मॉनरो का मैंने WhatsApp वेब ऑलरेडी ओपन करके रखा है ताकि आपको दिखा पाऊँ कि मैसेज आता है कि नहीं। तो क्लिक किया save and send test request पर, तुरंत आप देख पाएंगे कि एक मैसेज जो है आएगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ओके, ओपन किया, आ गया message, hello Gary Monroe, this is a confirmation that we have just received your secure online payment, please download the attachment. ये रहा अटैचमेंट, जैसे कि नाम दिया था पीएचपी कोर्स मैंने, तो पीएचपी कोर्स आ गया। Don't hesitate to contact us with any questions और concern regards Magnet Brains team. Download करते हैं और चेक करते हैं कहाँ लेके जाता है ये कोर्स, ये जो पीडीएफ है हमें। सो ओपन करके देख लेता हूँ इसको मैं। सो ओपन हो रहा है, जैसे कि आप देख रहे हैं लोड हो रहा है, है ना। सो ओपन हो गया है जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। तो ये वही पीडीएफ है जो जिसकी लिंक मैंने ये रही, जिसकी लिंक लगाई थी। ओके, सेम पीडीएफ फाइल जो है मैसेज के अंदर आ गया है। तो इस मैसेज की प्रेजेंस बता रही कि मैंने अपना automation जो है वो सक्सेसफुली सेट कर दिया है और ऑटोमेट कर दिया है मैंने अपनी दोनों एप्लीकेशंस को, instamojo और WhatsApp को। अब जब भी मेरे instamojo के अंदर कोई न्यू सेल होगी, कोई पेमेंट करेगा, तो ऑटोमेटिकली उस पर्सन को उसके WhatsApp पे एक इस तरह का मैसेज सेंड हो जाएगा जिसके अंदर हमारे पीएचपी कोर्स की पीडीएफ फाइल होगी, ऑटोमेटिकली होगी। अब ये प्रोसेस आपको अब कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, है ना। ये automation वर्क करेगा और जो आपने किया ये automation उसको हमेशा फॉलो करता रहेगा जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है। ओके, सो ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का।
आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.